इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Man Matters BeardGro tonic इस दाढ़ी वृद्धि टॉनिक में एमिनेक्सिल और ट्रिपेप्टाइड्स जैसे वैज्ञानिक रूप से सिद्ध सक्रिय पदार्थों की 15.5 प्रतिशत सांद्रता है, जो दाढ़ी के विकास को बढ़ावा देते हैं। इसमें 1.5 प्रतिशत एमिनेक्सिल है, एक सिद्ध वैसोडिलेटर। ये रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करके और रोम छिद्रों को बेहतर पोषण प्रदान करके काम करता है। सबसे पहले ये कुछ कमजोर बालों को झड़ने का कारण बनेगा, जबकि यह रोमों को मजबूत करता है दाढ़ी के विकास को बढ़ावा देने के लिए। इस दाढ़ी टॉनिक में ट्राईपेप्टाइड्स भी होते हैं, जो बालों के रोम को मजबूत करने के लिए बालों के रोम की साइट पर अमीनो एसिड जारी करके रोमों को पोषण देते हैं। यह आवश्यक पोषक तत्व सघन विकास की ओर ले जाता है। इस दाढ़ी टॉनिक में गोक्षुरा में दाढ़ी के विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण हार्मोन डीएचटी को बढ़ावा देने की क्षमता होती है, जिससे नए रोमों का विकास होता है। गोक्षुरा लाल तिपतिया घास और मोरिंगा के साथ बालों के रोम के घनत्व को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे घनी दाढ़ी बढ़ती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, एमिनेक्सिल दाढ़ी के बालों के रोम को उत्तेजित करता है। इस दाढ़ी सीरम के नियमित उपयोग से दाढ़ी के विकास की प्रक्रिया को बढ़ावा मिलता है, जिसके परिणामस्वरूप घनी और मोटी दाढ़ी बनती है। एमिनेक्सिल एक वैसोडिलेटर के रूप में कार्य करता है, यानी यह रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करता है, जिससे अधिक ऑक्सीजन, रक्त और पोषक तत्व चेहरे के बालों के रोम तक पहुंचते हैं, जिससे विकास बढ़ता है। दो, लैशेल्डी ट्रिपेप्टाइड्स और विटामिन बी पाँच का मिश्रण। ट्राइपेप्टाइड्स बालों के रोम के निर्माण के लिए आवश्यक बाल कूप स्थल पर ग्लाइसिन छोड़ते हैं। इसमें विटामिन बी पाँच भी शामिल है, जो बालों के विकास को बढ़ावा देने के लिए रोमों को पोषण देता है। तीन, मोरिंगा ये रोमों को नमी और पोषण देता है। यह अनियंत्रित बालों को चिकना करते हुए दाढ़ी को मुलायम और कंडीशन करता है। ये सब बालों को चमक और चमक के साथ पूर्ण और आकर्षक बनाने के लिए है। चार, लाल तिपतिया घास। एक फूल का अर्क लाल तिपतिया घास में कई विटामिन और पोषक तत्व होते हैं, जैसे विटामिन सी, कैल्शियम और पोटेशियम। इस बियर्ड सीरम के नियमित उपयोग से रोम मजबूत होते हैं और बालों का गिरना बंद हो जाता है। ये बालों को मुलायम बनाता है और दाढ़ी के विकास और घनत्व को बढ़ावा देता है। पाँच, गोक्षुरा टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने, दाढ़ी के विकास को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता है। ये दाढ़ी के स्वास्थ्य को पोषण देने, प्रोत्साहित करने और बनाए रखने में भी मदद करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।